झूम कर नाची बेला। डांस ने बना दी रानव और बेला की जोड़ी। चढ़ा रानव पर गुस्सा। रानव और यामिनी की टक्कर। कलर्स के सीरियल bekaboo में बेला को पता चल गया है कि वो परी है। ऐसे में वो नटराज की मूर्ति के सामने पहुंच गई है अपने डांस के जरिए साधना करने। और देखिए कैसे वो जमकर नाच रही है।
एक्चुअली बिल्कुल भी इंटेंशनल नहीं है ये, मैं सिर्फ अपना मेडिटेट कर रही हूँ। मैं बोलती भी हूँ कि ये मेरी साधना है, uh, मेरे लिए डांस नहीं है बल्कि नृत्य है और ये मेरी साधना है। और उससे राक्षस बहुत परेशान हो जाते हैं और उनको म्यूज़िक और वो डांस से बहुत इरिटेशन होता है, because वो राक्षस है ऑफकोर्स, तो उनको बहुत इरिटेट कर रहा है कि इतनी पॉजिटिव एनर्जी कौन आ गई है।
यहाँ बेलव ने गाना चलाकर नाचना शुरू किया तो वहीं गाने की धुन ने रानव को राक्षस के रूप में बदलना शुरू कर दिया। गाने की धुन ने रानव को इतना परेशान कर दिया कि वो अपने आप को रोक नहीं पाया और पहुंच गया बेला के पास। इससे पहले कि रानव राक्षस बनता, बेला झूमते हुए जा गिरी रानव की बाहों में और शुरू हो गया दोनों के बीच प्यार का सिलसिला।
रानव का परेशान, एक्चुअली मकसद तो यही है कि राक्षस का अंत किया जाए, लेकिन इस वक्त वो म्यूज़िक से खिंचा रहा है, इसका मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है। मैं बिल्कुल भी उसको सेड्यूस करने की कोशिश नहीं कर रही हूँ इसमें, मैं सिर्फ मेडिटेट कर रही हूँ। लेकिन कई बार आपकी एनर्जी ऐसी होती है कि ना चाहते हुए लोग आपकी तरफ खिंचाते हैं, तो I think वही हो रहा है। मैं पता है अभी थोड़ी देर पहले किसी से बात कर रही थी, it's a very good question कि कई बार एनर्जीज ऐसी होती है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे पहली बार मिल रही हूँ या फिर मैं आपको नहीं जाना, हमारी बात भी नहीं हुई, बट कुछ लोगों की एनर्जी ऐसी होती है ना कि आपको उनको देख के स्माइल करने का मन करता है, आप उनसे खिंचे आते हो। और कुछ एनर्जीज ऐसी होती है कि उनको वो आपसे कुछ भी नहीं बोल रहे, वो इतने दूर बैठे बट आपको उनसे खींच आती है। तो ये कनेक्शंस होते हैं। मैं बहुत एनर्जीज़ में यकीन रखती हूँ। ये एनर्जीज़ ऐसी होती है, वाइब्स ऐसी होती हैं कि आप दूर से भी कम्युनिकेट कर पाते हो। तो मेरे साथ तो ऐसा हुआ है, मैं कितनी बार भीड़ में होती हूँ, कुछ कोई एक इंसान स्पॉट होता है, मैं जेंडर की बिल्कुल बात नहीं कर सकती, हो सकता है वो लड़का हो लड़की हो, लेकिन उनसे बहुत अच्छी वाइब आती है और आपको मन करता है उनसे ऐसे स्माइल करने का। और कुछ लोगों को देख के बस चिढ़ होती है।
भाई बेला तो राक्षसों का अंत करना चाहती है, लेकिन रानव को नहीं पता कि बेला एक परी है। रानव ही नहीं बल्कि यामिनी और उसके बेटे भी इस बात से अनजान हैं। उन्हें तो लगता है कि मल्लिका ही परी है। ऐसे में उन्होंने मल्लिका का खून पी लिया है, ये सोचकर कि उसका खून पीने के बाद उन्हें मिल जाएगी अपार शक्ति। और इसी धोखे में जब रानव के साथ उनका सामना होता है तो देखिए कैसे यामिनी के तीनों बेटे रानव के हाथों पिट जाते हैं। ये देखकर यामिनी परेशान हो जाती है कि आखिर मल्लिका परी थी तो शक्ति इसे क्यों नहीं मिली।
मतलब मैं और मेरे तीनों बेटे हम लोग एक गलत फहमी के शिकार हो गए हैं। हमको लग रहा है कि मल्लिका ही परी है, जो कि परी तो वो नहीं है, बेला परी है। तो हमें <laughs> इतना, हम लोग इतने बेवकूफ़ हैं, हम लोग एक जो नकली परी के पीछे इतना दिमाग लगाए और लगाने के बाद हम उसका खून वून भी पिए और पीने के बाद हम जब गए तो हमें लगा कि हाँ हम तो बहुत स्ट्रांग हो गए, अभी तो रानव की तो ऐसी की तैसी। बट जैसे रानव आता है और मेरे बेटे लोग आके ऐसे एक घुसा मारते हैं तो वही लोग ऐसे गिरते पड़ते रहते हैं। सब हमारा सब सारा प्लान ख़त्म हो गया। और फिर उसके बाद ये होता है कि अभी भी हमें समझ में नहीं आ रहा है कि ये परी नहीं है, जबकि आदि बार बार बोल रहा है नहीं मॉम ये नहीं है, बट मुझे अभी लग रहा है नहीं नहीं कुछ तो ऐसी बात है, उसको पता नहीं होगा कि वो परी है, इसीलिए उसके अंदर शक्तियाँ नहीं आई हैं। तो अभी पहले हमें उसे एहसास दिलाना, कुछ भी नहीं पता चल रहा है।
पूछ
इनफैक्ट रानव को भी लग रहा है कि वही है,
बेला, सॉरी मल्लिका।
मल्लिका ही परी है, हाँ, इसीलिए वो शादी भी करना चाह रहा था, वो भी खून पीने के लिए वही पीछे पीछे आया था, जबकि हम लोग पहले ही पी चुके थे। उसके लिए तो हमें ही वेट करना होगा, पता चल जाएगा तो फिर तो हो ही गया ना। फिर अभी हम और कंफ्यूजन क्रिएट करना है और मैं बेवकूफ़ बनती रहूँगी, तो ऐसे ही ड्रामा ड्रामा। <laughs>
वहीं बेला भी अपनी परी की शक्तियों को दुगना करने के लिए पहुंच गई है ऐसे गार्डन में जहां पर उसे मिलेगा ऐसा फूल जो उसकी शक्तियों को दुगना करेगा। और आखिरकार बेला को वो फूल मिल ही गया है। अगले ही दिन रानव बेहद परेशान है क्योंकि मल्लिका की मौत हो चुकी है और उसे मल्लिका का खून नहीं मिला अपनी शक्तियों को डबल करने के लिए। इसी बीच वहां पर बेला आ जाती है, जिसे देखकर रानव को होने लगता है प्यार का एहसास। लेकिन इनके प्यार में तकरार भी है। दोनों के बीच तकरार चल ही रही होती है कि तभी रानव पहुंच जाता है बेला की मदद करने और ऐसे में फिर से बन जाता है दोनों के बीच प्यार का समा। अब देखना होगा कि कैसे दोनों को अपने प्यार का एहसास होगा और कैसे रानव को ये पता चलेगा कि बेला ही परी है। मुंबई से विशाल शर्मा और रोशनी विश्वकर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। नाम तो आप सब जानते ही हैं, saas bahu aur betiyaan.